नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। मैं सुशील यादव आपके लिए लेकर आया हूं एक शानदार जोरदार जबरदस्त सी क्लास जो हर सुबह नौ बजे होने का काम कर रही होती है। यानी कि साथियों आप जानते हैं इस क्लास के अंतर्गत हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चनों को कवर कर रहे हैं जो परीक्षा में आने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है जिनकी, या फिर यहाँ पर साथियों परीक्षा के अंदर आए हुए प्रश्न होते हैं। दोस्तों इस क्लास को हर सुबह आप नौ बजे लेते रहिएगा, जिसमें हम बहुत शानदार तरीके से क्वेश्चन को डिटेल में सॉल्व करने का काम करते हैं। एक एक प्रश्न को हम कई कई बार सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अगर साथियों मैं बात करूं तो क्या एक बार बता दीजिएगा फटाफट से स्पीड से, क्या आपको मेरी आवाज आ रही है? एक बार यस का कमेंट कर दीजिएगा अगर मैं आपको दिखाई और सुनाई दोनों दे रहा हूं तो। एक बार आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा अगर मैं आपको दिखाई और सुनाई दोनों दे रहा हूं तो। फटाफट से आप कमेंट करिएगा, क्या आपको मैं दिखाई और सुनाई दे रहा हूं साथियों? हाँ, good morning, good morning, good morning, सारे लोग गुड मॉर्निंग कर रहे हैं। गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। हाँ, मैं आपको दिखाई और सुनाई दे रहा हूं, यानी कि बच्चों को मैं दिखाई और सुनाई दोनों दे रहा हूं, कोई समस्या नहीं है। बहुत बेहतरीन तरीके से सभी लोग जुड़ने की कोशिश करेंगे, अच्छी तरह से जुड़ने की कोशिश करेंगे, यानी कि आप तक मैं पहुंच पा रहा हूं। चलिएगा साथियों, पहले प्रश्न से शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, बता देना चाहता हूं कि ये हमारा कुछ रेलवे के कोर्सेज चल रहे हैं जिनको जाकर आप परचेज कर सकते हैं। और ये कहाँ मिलेंगे, ये आपको साथियों बात करें तो हमारे pw एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे, जाकर आप इनको परचेज कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें, ये हमारे सारे के सारे क्या है साथियों, रेलवे के कोर्स हैं जो आप ले सकते हैं। पहले प्रश्न से शुरुआत कर रहा हूं और पहले प्रश्न में मैं आपको पोल भी दूंगा जिससे कि आप ये जान पाओ कि सर हम कितना सही कितना गलत कर पाते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, बहुत सुंदर सा बहुत जबरदस्त सा क्वेश्चन है, सारे लोग प्रश्न का आंसर देंगे। हड्डियों से संबंधित क्वेश्चन है कि संयोजी ऊतक जो एक मांसपेशी को हड्डी से जोड़ता है उसे क्या कहते हैं। अगर दोस्तों मैं बात करूं, अगर दोस्तों मैं बात करता हूं जब हड्डियों के बारे में, तो आप जानते होंगे मानव के अंदर जब वो बचपन में होता है, जब वो बच्चा होता है तो कुल कितनी हड्डियां होती हैं, तो उसके अंदर कुल तीन सौ हड्डियां पाई जाती हैं। तीन सौ हड्डी पाई जाती हैं जब बच्चा कोई भी होता है, नवजात शिशु कह सकते हैं। लेकिन तब जो दोस्तों ये बच्चा बड़ा होता है ना, तो कई हड्डियां बॉडी के अंदर ऐसी होती हैं जो जुड़ जाती हैं, जो जुड़ जाती हैं। तो जब बड़ा होता है तो इसके अंदर जो हड्डियों की संख्या रह जाती है वो दो सौ छह रह जाती है। कई बार बच्चों के दिमाग में प्रश्न उठता है कि सर दो सौ छह से, यानी कि तीन सौ से दो सौ छह कैसे रह गई? तो जब बच्चा बड़ा होता है ना तो कई हड्डियां ऐसी होती हैं जो आपस में जुड़ जाती हैं, दो तीन हड्डियां आपस में जुड़ी तो एक ही हड्डी तो बचेगी, तो कुल हड्डियां कितनी होती हैं, दो सौ छह होती है, बच्चे के अंदर तीन सौ हड्डियां होती हैं। ये प्रश्न जो पूछ रहा है, ये प्रश्न पूछ रहा है कि मांसपेशियों को, मांसपेशी को हड्डी से कौन जोड़ता है, हड्डी से कौन जोड़ता है। साथियों अगर हम बात करें तो दो ही आपको चीज पता चलनी चाहिए, एक तो लिगामेंट नजर आ रहा होगा, एक यहां पर टेंडन नजर आ, आ रहा होगा। इंग्लिश में पढ़ेंगे तो आपके लिए साथियों यहां पर आसान रहेगा। दोस्तों जो मांसपेशी को हाँ जो साथियों अगर हम बात करें जो मांसपेशी को हड्डी से जोड़ता है ना वो टेंडन जोड़ता है। इसको इंग्लिश में भी कई बार टेंडन लिखा हुआ मिलेगा, आप नस पर मत जाइएगा। तो टेंडन क्या करता है ये साथियों एक मांसपेशी को हड्डी से जोड़ने का काम करता है। अच्छा अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं कि आपकी हड्डी को हड्डी से कौन जोड़ेगा, हड्डी टू हड्डी कौन जोड़ेगा, तो आप कहेंगे सर हड्डी टू हड्डी जो जोड़ने का काम करता है वो साथियों आपका लिगामेंट होता है। क्या होता है? लिगामेंट होता है। हड्डी टू हड्डी कौन जोड़ेगा? आप कहेंगे सर हड्डी टू हड्डी यहां पर लिगामेंट जोड़ने का काम करेगा। अच्छा आप मुझे एक बात बताइएगा, जो हमने यहां पर लिखा हड्डी, ये हड्डी बनी किसकी होती है? तो आप कहेंगे सर ये हमारी कैल्शियम, कई बार इस प्रश्न को पूछा जा चुका है हड्डी किसकी बनी होती है, तो कैल्शियम फास्फोर, फास्फोरस, कैल्शियम फास्फोरस की साथियों आपकी हड्डी बनी होती है, यह भी आपसे पूछा जाता है। अगर मैं आपसे यहां से ये कह सकते हैं कैल्शियम फास्फोरस की बनी होती है। अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं कि हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है, मैंने आपसे कहा कि हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है, तो आप कहेंगे हमारे शरीर की अगर सबसे छोटी हड्डी की बात करें तो ये आपकी कान वाली हड्डी होती है। क्या नाम होता है? कान वाली हड्डी होती है। कान की जो हड्डी होती है ये साथियों यहां पर हम कहते हैं कि सबसे छोटी हड्डी पाई जाती है। कौन सी सबसे छोटी हड्डी पाई जाती है? और कई बार इसको पूछा गया है, कई बार इसको पूछा गया है, क्या कहेंगे? स्टेपीज कह देंगे इसको। क्या कहेंगे? कान वाली हड्डी को स्टेपीज के नाम से इसको साथियों जानते हैं। ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। क्या कहेंगे इसको साथियों? स्टेपीज के नाम से जानेंगे। अच्छा अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं कि मानव शरीर के अंदर, मानव शरीर के अंदर सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है, सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है, तो उम्मीद करता हूं कि सारे बच्चे इसका आंसर लगाएंगे। क्या यहां पर मैंने पूछा है कि सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है, बड़ी हड्डी कौन सी होती है? आप जानते होंगे जो आपकी जांघ वाली हड्डी होती है, जो आपकी जांघ वाली थाई वाली हड्डी होती है, ये मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है, आप अच्छी तरह से जानते हैं। लेकिन आज मैं आपसे एक प्रश्न पूछ रहा हूं जो बड़ा शानदार सा और सुंदर सा रहेगा। मानव शरीर की सबसे सुंदर हड्डी कौन सी होती है, जरा बताइएगा। मानव शरीर की सबसे सुंदर हड्डी कौन सी होती है? हाँ, जैसे फीमर कहते हैं बिल्कुल, यानी कि सबसे बड़ी हड्डी। लेकिन मैं पूछ रहा हूं मानव शरीर की सबसे सुंदर हड्डी कौन सी होती है, तो सारे के सारे बच्चे आंसर लगाएंगे क्या सबसे सुंदर हड्डी। पहले मैं आपसे जानना चाहता हूं कि मानव शरीर की सबसे सुंदर हड्डी कौन सी होती है, आप आंसर क्या लगाओगे? कोई है मेरा लाल जो बता पाएगा? हाँ, ब्लैक पैंथर कह रहे हैं यहां पर हेड वाली सिर गले की नहीं बेटा, ब्यूटी बॉन, हाँ इसे ब्यूटी बॉन कहा जाता है। ब्यूटी बॉन कौन सी होती है? आज तक कह रहे हैं नहीं पता सर, गले, गली की गर्ल्स, हाँ गली की गर्ल्स पता नहीं, गर्दन की ब्यूटी, हाँ बहुत बढ़िया, अनुष्का सोनी ने थोड़ा सा आंसर लगा दिया है। इससे साथ ही यहां पर क्लाविकल कहते हैं, क्या कहते हैं? क्लाविकल इसका नाम होता है, क्ला क्लाविकल। क्लाविकल कौन सी हड्डी होती है मैं आपको बता देता हूं। क्लाविकल हड्डी एक ऐसी हड्डी होती है हमारी बॉडी की जो सबसे सुंदर हड्डी मानी जाती है। जो हमारे चेस्ट से ऊपर वाला पार्ट होता है ना, गले से नीचे वाला, जो यहां पर ये दोनों हड्डियां जुड़ने का काम कर रही होती है ना, इसको मानव शरीर की सबसे सुंदर हड्डी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सबसे सुंदर हड्डी कहा जाता है। इसी का नाम होता है साथियों क्लाविकल बोन। क्या क्लाविकल बोन कहा जाता है? ये सबसे ब्यूटीफुल बोन होती है मानव शरीर की, ठीक है। कौन सी? जो यहां पर आपको गले से ऊपर नजर आती है ना, इस वाली हड्डी को यहां पर कहने का काम करते हैं। उम्मीद करता हूं कि सारी बातें आपको समझ में आ रही होंगी। बहुत बढ़िया, बहुत जबरदस्त आपने आंसर दिया है। अच्छा, मैंने आपसे एक प्रश्न पूछा, एक प्रश्न पूछा और प्रश्न सिर्फ इतना पूछा कि जरा बताइएगा कानों, कानों की हड्डियां कितनी होती हैं, यानी कानों में कितनी हड्डियां होती हैं, मैंने आपसे यह प्रश्न पूछा। अब इसका आंसर क्या दोगे? देखो यह प्रश्न आपको गलत दो तरह से चीजें करवा देता है। कैसे? दो तरह से चीजें आपको गलत करवा देता है। कैसे? कानों की हड्डी कितनी होती है, तो आप इसके अंदर संख्या लगाएंगे छह। कैसे? क्योंकि इसने कहा है कानों की। कैसे? कान तो दो होते हैं, वैसे एक कान में कितनी हड्डी पाई जाती है? तीन हड्डी पाई जाती है। अगर ये कहे कान में कितनी हड्डी होती है, कैसे? कान में कितनी हड्डी होती है, तो आप क्या लगाओगे? कान में साथियों तीन हड्डी होती है। लेकिन अगर कानों बोला तो मतलब दोनों कानों की बात कर रहा है ना, दोनों कानों की, तो कानों में साथियों तीन प्लस तीन छह हड्डियां पाई जाएंगी। बोलो हाँ कि ना, बोलो हाँ कि ना। उम्मीद करता हूं बात समझ में आ गई होगी, उम्मीद करता हूं बात समझ में आ गई होगी। लेकिन अब देखूंगा मैं पोल में कितने बच्चों ने इसका आंसर सी दिया है, कितने बच्चों ने इसका आंसर यहां पर साथियों सी दिया था। देख लेता हूं, उनके नामों के साथ जुड़ूंगा और बताऊंगा कौन कौन बच्चा सही। तेरह परसेंट बच्चा मात्र उस क्वेश्चन का आंसर सही दे पा रहा था। आपकी प्यारी शिबू बेबी और संजू टू पॉइंट जीरो थे जो इसका आंसर लगभग सही तक पहुंचने का काम कर रहे थे। बहुत सारे बच्चों ने गलत आंसर दिया है, लेकिन आगे से ऐसे प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए। अब हुआ तो हुआ, अब हुआ तो हुआ। चले अगले क्वेश्चन पर मैं आ रहा हूं और अगले क्वेश्चन में मैं पोल भी लेकर आ रहा हूं। हाँ भाई, अगले क्वेश्चन में पोल भी आपके सामने आ चुका होगा। पोल में आंसर सारे के सारे बच्चे करेंगे। कौन कौन है मेरा लाल यहां पर, कौन कौन है मेरा लाल यहां पर, फटाफट से आंसर दीजिएगा। हाँ, मैंने भी दिया था, ओके। अनुष्का सोनी बहुत बढ़िया, रसगुल्ला रंजीत झाकर डी आंसर दे रहे हैं, आदित्य यहां पर डी आंसर दे रहे, कह रहा है साथियों दूध में पाया जाने वाला मुख्य प्रोटीन कौन सा है, मुख्य प्रोटीन कौन सा है, ऐसा प्रश्न पूछता है। अगर दोस्तों मैं आपसे एक बात पूछूं कि जब छोटा बच्चा होता है, जब मैं छोटा बच्चा था बड़ी शरारत करता था, अब मैं जो बड़ा हो गया मैं बड़ी शरारत करता हूं। छोटा बच्चा जो होता है वो क्या पीता है, वो दूध पीता है। क्या पीता है? दूध पीता है। लेकिन जब वो वॉमिटिंग कर देता है, जब वो उल्टी कर देता है, भाई एसी को थोड़ा सा कम, यानी कि साथियों जब वो दूध पीता है तो जब वोमिटिंग करता है तो क्या निकालता है वो साथियों, आपने देखा होगा कुछ दही टाइप निकालने का काम करता है। तो साथियों किसने, किसने यहां पर उस दूध को दही में बदल दिया? पहला प्रश्न तो आपको यह बताना होगा, किसने साथियों इस दूध को दही में बदल दिया, ये आपको पूछ रहा है। तो एक एंजाइम होता है, क्या होता है? एक एंजाइम होता है जिसको आप रेनिन के नाम से जानते होगे। किसके नाम से? रेनिन एंजाइम होता है, रेनिन एंजाइम होता है। आप सभी ने अच्छी तरह से पढ़ा होगा। पहली बात तो ये।
अगर साथियों बात करें, अगर साथियों बात करें प्रश्न के बारे में कि दूध में कौन सा मुख्य प्रोटीन पाया जाता है, तो ये तो बच्चों वाला, कौन सा वाला, बच्चों वाला क्वेश्चन हो गया है। केसिन इसके अंदर पाया जाता है, किसके अंदर, केसिन, बच्चों ने डी। और मैं कहूं इस प्रश्न का तो आंसर हर एक बच्चा डी देना चाहिए, क्योंकि ये तो प्रश्न बड़ा आसान हो गया, ये तो प्रश्न बड़ा आसान हो गया। बच्चों वाला आंसर 90% बच्चे इस प्रश्न का आंसर डी देकर जा रहे हैं। बात करते हैं कौन कौन, देखिए आदित्य सिंह राजपूत है, संजू टू पॉइंट जीरो है, आपकी प्यारी शिबू बेबी है, यहाँ पर रसगुल्ला बच्चा है, सीमा रॉय है, रंजीत है, छवि है, ये सारे वो बच्चे हैं। साथियों बात करें तो जो एमडी सिराज है, आपका दीवाना विकास मौर्य है, चौहान विजय, अरे वाह क्या बात है। लगभग साथियों बहुत सारे बच्चों ने इसका आंसर सी दिया है, इसका आंसर सी दिया, बहुत बढ़िया। राम राम गुरुजी, पप्पू पेलू यहाँ पर राम राम कर रहा है, राम राम मेरे भाई, तेरा special Ram Ram. Right answer D होगा। चलो अगला प्रश्न मैं आपके सामने लगा रहा हूं, जरा फटाफट से इसका आंसर बताइएगा, फटाफट से इसका आंसर बताइएगा, राइट आंसर क्या होगा मेरे लालो। पोल भी आपके सामने आ चुका है, पोल भी आपके सामने आ चुका है। चलो प्रश्न का आंसर कौन देगा? हिटलर कह रहा है यहाँ पर एपी श्रीमान जी कोटि कोटि प्रणाम, आपका दिन मंगलमय हो, आपका दिन मुझसे भी ज्यादा मंगलमय हो। बी आंसर लगा दिया है आदित्य ने। क्या है प्रश्न? जलीकट्टू, क्या नाम है? जलीकट्टू। हाँ चलिए, जलीकट्टू किस भारतीय महोत्सव का संबंध है? जलीकट्टू जानते होंगे, सांड से यहां पर कहते हैं कि एक तरह से लड़ाई करने का काम किया जाता है। और ये जो उत्सव है, ये जो उत्सव है कहां पर होता है? पहली बात तो आपको पता होना चाहिए साथियों, तमिलनाडु। कहां पर? तमिलनाडु का प्रमुख उत्सव है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। अगर मैं ओणम की बात करता हूं तो ओणम कहां का है मेरे लालो? ओणम, ओणम आपका ये केरल का रहने वाला है। अगर साथियों मैं बात करूं आपसे बिहू के बारे में, तो बिहू कहां का है? असम की बहू। कहां की? असम की बहू। किसकी बहू है? असम की बहू। और साथियों hornbill very very most important लगा लीजिएगा, एसएससी का फेवरेट प्रश्न है, हॉर्नबिल किस राज्य का त्योहार है? ये साथियों कई बार पूछा जा चुका है। आपका नागालैंड का फेस्टिवल रहने वाला है हॉर्नबिल, कई बार पूछा जाता है। पोंगल जो है, ये पोंगल कहां पर होता है? तो हम कहेंगे पोंगल साथियों आपका तमिलनाडु के अंदर होता है। और तमिलनाडु में जब पोंगल होता है ना, जब भी साथियों आपका जलीकट्टू उत्सव मनाया जाने का काम किया जाता है। यानी जलीकट्टू किस उत्सव के दौरान मनाया जाता है? आप कहेंगे पोंगल के दौरान मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या आप बी लगा सकते हैं? क्या इस प्रश्न का राइट आंसर साथियों डी लगा सकते हैं? बोलो हाँ कि ना। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर इसका डी होगा। अगर मैं साथियों बात करूं बैसाखी कहां पर मनाया जाता है, कौन सा बैसाखी कहां पर मनाया जाता है, तो बैसाखी के बारे में जब हम बात करेंगे तो बैसाखी दो जगह पर, कहां पर? एक आपका हरियाणा, हरियाणा वैसे तो पहले पंजाब लिखना चाहिए, आप कहेंगे पंजाब और हरियाणा में मनाया जाता है। कहां पर? पंजाब और हरियाणा में मनाया जाता है। बिल्कुल सही आंसर बहुत सारे मेरे लाल दे रहे होंगे, कह रहे होंगे सर इस प्रश्न का आंसर तो बी हो जाएगा। और मैं अगर बात करूं बी कितने बच्चों ने आंसर दिया, बी कितने परसेंट बच्चे आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, छवि भी सही आंसर दे रही है, बहुत बढ़िया। अच्छा एक बात करो, एक बात करता हूं, तवांग उत्सव कहां मनाया जाएगा जरा बताइएगा, तवांग उत्सव कहां मनाया जाएगा जरा लगाना एक बार दम मेरे साथियों। हाँ भाई, तवांग उत्सव कहां पर मनाया जाएगा, तवांग उत्सव कहां मनाया जाएगा? जब तक मैं आपके पोल पर बात करता हूं, चौरासी परसेंट लोगों ने आंसर दिया था। आदित्य राजपूत एक बार पुनः सर्वश्रेष्ठ चोटी पर अपना शिखर पर बैठे हुए हैं। सीमा राव हैं, आकाश गुप्ता हैं, छवि सिंह है, संजू हैं, नेवर गिव अप रसगुल्ला सही आंसर दे रहा है, क्यूट परी सही आंसर दे रहे हैं, राखी कुशवाहा, पप्पू पेलू भी सही आंसर दे रहे हैं, छाया सिंगर, नेहा कुमारी, अनिष्का सिंह सही आंसर दे रही है, एमडी सिराज, रीना, सारे के सारे बच्चों ने गजब बढ़ा दिया है। आपका दीवाना भी सही आंसर दे रहा है। किसका? आपका दीवाना। अगर मैं बात करूं तवांग के बारे में, कौन किसी ने बताया? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश बता रहे हो या एपी का मतलब अरुणाचल प्रदेश होगा? हाँ भाई, एपी का मतलब अरुणाचल प्रदेश होना चाहिए, यानी कि अरुणाचल प्रदेश के अंदर, अरुणाचल प्रदेश के अंदर आपका आ, क्या मनाया जाता है? आप कहेंगे तवांग। एपी का मतलब बेटा आंध्र प्रदेश भी हो जाता है। क्या? एपी का मतलब आंध्र प्रदेश होता है। बिल्कुल सही आंसर लगाया। तवांग उत्सव जो है ये आपका अरुणाचल प्रदेश के अंदर, कुछ सिक्किम बता रहे हैं बेटा, सिक्किम गलत हो जाएगा, सिक्किम गलत हो जाएगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा। अच्छा उगड़ी बता दो, उगड़ी महोत्सव कहां मनाया जाएगा? फिर उगड़ी महोत्सव कहां मनाया जाएगा? ये कोई मेरा लाल बता देगा तो मैं मान जाऊंगा कि हाँ तुम में दम है। उगड़ी महोत्सव कहां मनाया जाता है अब बता दो। हाँ, तवांग अरुणाचल प्रदेश से संजीव कुमार ने सही आंसर दे दिया। छवि महाराष्ट्र बता रहे हैं बेटा, गलत हो जाएगा। हाँ, छवि का गलत हो जाएगा। यह बनाया जाएगा आपका किसके अंदर साथियों? कर्नाटक के अंदर। किसके अंदर? कर्नाटक के अंदर मना दिया जाएगा। बहुत जानदार, जबरदस्त और जोरदार रहने वाला है। कुछ बच्चे केरल आंसर बता रहे थे, एमपी आंसर बता रहे थे, सिक्किम गलत हो गया बेटा, सभी का गलत हो गया। सही आंसर क्या है साथियों यहां पर? हाँ, कर्नाटक राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत जबरदस्त। चलो अगर पूछूं वाली आ, वाली यात्रा कहां पर माना जाता है? कौन सा वाली यात्रा? वाली यात्रा, तो वाली यात्रा साथियों आपका उड़ीसा के अंदर मनाया जाता है। किसके अंदर? उड़ीसा के अंदर मनाया जाता है। बस थोड़े से फेस्टिवल है साथियों, याद कर लीजिएगा, कोई समस्या आने वाली नहीं है। जलीलकुट्टम में क्या होता है साथियों, सांड के साथ यहाँ पर एक तरह से लड़ाई की जाती है, उसको परेशान किया जाता है और फिर उससे लड़ने का काम किया जाता है। आपने कई बार इसको देख रखा होगा। हाँ, अनिष्का ने सही आंसर बता दिया था इस वाले प्रश्न का। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आ रहा हूं। अगला क्वेश्चन मेरे लालो कौन बताएगा? अगला क्वेश्चन मेरा लाल कौन बताएगा? बहुत खतरनाक प्रश्न है भाई, बहुत खतरनाक प्रश्न है और पोल के साथ आंसर लेंगे। क्या पोल के साथ आंसर ले रहे होंगे? चलो आपके सामने पोल आ चुका होगा, पोल पर आंसर दीजिएगा। और प्रश्न क्या है? प्रश्न देखो, हाँ, यहाँ पर है वेब बेड। क्या होता है वेब बेड? गर्दन की एक विशेषता है। क्या डाउन, ये है साथियों डाउन सिंड्रोम। क्या है डाउन सिंड्रोम? अगर हम बात करें साथियों टर्नर सिंड्रोम, अगर हम बात करें साथियों यहाँ पर इनफेल्टर सिंड्रोम, या फिर हम बात करें साथियों यहाँ पर क्री टू चैट सिंड्रोम। ये हो सकता है प्रश्न आपको थोड़ा सा समझ में ना आए, मैं बताता हूं, आप समझ जाओगे मेरी भाषा से। आपने कुछ बच्चों को, कुछ लड़कियों को ऐसा देखा होगा जिनकी जो गर्दन है ना, वो गर्दन लगभग ऐसे लगता है कि ये वाला जो हिस्सा है ना, ये बिल्कुल है ही नहीं, मतलब बॉडी से एकदम से लगा हुआ है। यहाँ वाला हिस्सा जो होता है ये हमारा गर्दन जिसे हम कहते हैं, ये हिस्सा लगता है कि है ही नहीं, मतलब पूरा बॉडी से आपका सर चिपका हुआ है, ऐसा आपको नजर आता होगा। इसको क्या कहता है? वेब बेड कहा जाता है। क्या कहता है? वेब बेड कहा जाता है। ये किसके कारण होता है, ये किसके कारण होता है, बस इस बात को पूछ रहा है। तो अब आप शायद इस क्वेश्चन को समझ पाओगे, आप इस क्वेश्चन को समझ पाओगे। और ये मुख्यतः जो रोग है ना, ये लड़कियों में आपको कई बार देखने के लिए मिल जाएगा। और जो ये रोग होता है ना, इसके अंदर क्या होता है कि जो मां बनने की क्षमता होती है ना लड़की के अंदर, मां बनने की क्षमता बहुत कम ना के बराबर हो जाती है। बॉडी के अंदर जो चेंजेस होते हैं वो भी इस रोग में लड़कियों के अंदर नहीं होते। तो अब आप शायद आंसर बता पाओगे कि ये किसके कारण होगा, किसके कारण होगा। सीमा रॉय वाई आंसर बता रही है, यस सर लिख रही है, ओके सी यानी कि अनुष्का सोनी इसका यस सर आंसर बता रही है। राइट आंसर मेरे लालो क्या होगा, राइट आंसर क्या होगा, बस इतना मुझे बता दो, राइट आंसर क्या होगा। तो आप ध्यान रखिएगा टर्नर सिंड्रोम इसका राइट आंसर होगा बी, यानी कि एक साथियों क्या है, टर्नर सिंड्रोम के कारण ये रोग होता है। एक रोग है साथियों हमारी बॉडी के अंदर पाया जाता है। ये साथियों बात करें तो सिर्फ 28% बच्चा सही तक पहुंचा था। कौन कौन था? रंजीत झाकर था, अनुष्का थी, रेखा राखी कुमारी थी। यहां पर अगर हम बात करें आपकी प्यारी शिबू, विक्रम सरोज और बहुत सारे बच्चे थे जो सही आंसर तक पहुंचे। लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा सा क्वेश्चन टफ था, लेकिन आज के बाद ये समझ पाओगे कि रोग कौन सा है। अगर आप बेसिक चीज समझ लेते हो तो आपको कई बार वो वर्डों में फंसाने की कोशिश करेगा, तब आप नहीं फंस पाओगे। देखो सीमेंट का रासायनिक संरचना क्या है, यानी सीमेंट जो होती है, सीमेंट जो होती है वो बनती कैसे, रासायनिक संरचना क्या है, ये प्रश्न पूछ रहा है। क्या होगा साथियों, क्या चूना और मिट्टी से मिलकर बनी होती है, क्या चूना पत्थर मिट्टी और जिप्सम से मिलकर बनी होती है, चूना पत्थर और जिप्सम से बनी होती है, मिट्टी और जिप्सम से बनी होती है। राइट आंसर क्या होगा, मैंने आपके सामने पोल भी लगा दिया है, पोल पर आंसर देंगे सारे के सारे बच्चे। चलिए स्टार्ट हो चुका है आपके सामने पोल। राइट आंसर क्या होगा मेरे लालो, सी सी बी बी पर आंसर देना शुरू कर दिया, बहुत शानदार आंसर दिया है साथियों। हाँ, एक व्यक्ति थे जिनका नाम था यहां पर जोसेफ। क्या नाम था? जोसेफ, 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 जोसेफ नाम के व्यक्ति थे। क्या नाम था? जोसेफ नाम का व्यक्ति था साथियों। जोसेफ, कई बार जोसेफ भी लिख देते हैं, पे की जगह फ ही लिखा आता है, जोसेफ।
जोसेफ, इन्होंने क्या किया था? इन्होंने साथियों खोज करने का काम किया था। क्या किया था? सीमेंट की खोज करने का काम किया था। और साथियों अगर हम बात करें, अगर हम बात करें, इन्होंने जो खोज करी थी वो 1824 में करी थी। कब? 1824 में करी थी। हालांकि जो भारत में पहला सीमेंट कारखाना लगा, पहला सीमेंट कारखाना भारत में कहां पर? पहला सीमेंट कारखाना, सीमेंट कारखाना कहां पर? भारत में। कहां पर? भारत में। ये साथियों जाकर लगा था आपका 1904 में। क्या 1904 में जाकर लगा था? ये बात आपको पता होनी चाहिए। पोर्टलैंड नाम का, और ये कहां पर लगा था पहला कारखाना? ये साथियों भारत में भी लगा था आपका एक स्थान पर जो है आपका पोरबंदर। कहां पर है? पोरबंदर। पोरबंदर कहां पर है? पोरबंदर अगर हम बात करें आपका गुजरात, जुहू चौपाटी कहां पर? गुजरात। गुजरात यानी कि साथियों आपको पता होगा ये प्रसिद्ध है किसके लिए? गांधी जी के लिए। गांधी जी, गांधी जी आप जानते होंगे साथियों, गांधी जी ने बहुत सारे स्वतंत्रता संग्राम भारत के अंदर किए थे, आप जानते होंगे। गांधी जी जो है साथियों अठारह सौ तिरानवे में कहां पर चले जाते हैं? आप जानते होंगे दक्षिण अफ्रीका के अंदर जाते हैं। कहां पर? दक्षिण अफ्रीका के अंदर जाते हैं। और यही गांधी जी साथियों हम बात करें तो उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ पंद्रह कहां आ जाते हैं? भारत लौट कर आ जाते हैं। बहुत सारे आंदोलन करें। बहरहाल साथियों सीमेंट किससे बनी होती है, बस सामान्य सा क्वेश्चन है आपका। पहले मैं आंसर देखूंगा, आपका मैं आंसर देखूंगा कितने बच्चों ने इसका सही आंसर लगाया है। हाँ, अफ्रीका बहुत बढ़िया, मम्मी का हेलीकॉप्टर बहुत बढ़िया, सही, जा-, जानदार, जोरदार, जबरदस्त। हाँ भाई, राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर यहां पर गुड मॉर्निंग कर रहा दीपक गुप्ता, बेला बेटा इसका आंसर बताओ जब गुड मॉर्निंग करेंगे। हाँ, राइट आंसर क्या होगा? कितने बच्चों ने इसका आंसर बी लगा दिया है, देख लेते हैं। हाँ, छत्तीस परसेंट ने, जिसमें से Chhaya the singer, Harvinder Singh, Rakhi Kushwaha, black panther, mummy का हेलीकॉप्टर, रसगुल्ला, आदित्य, विक्रम राज, ये सारे बच्चे सही आंसर दे रहे हैं। यानी कि इसका राइट आंसर क्या होगा साथियों? Lime stone, clay and gypsum. यानी कि साथियों तीनों ही चीजें इसके अंदर मिली होती हैं। अब आपसे एक प्रश्न मैं और पूछ रहा हूं कि सीमेंट में जिप्सम क्यों मिलाया गया? और ये प्रश्न पूछा चुका क्या है कि सीमेंट में जिप्सम क्यों मिलाया गया, जिप्सम मिलाने की जरूरत क्या थी? तो आप कहेंगे ये साथियों जिप्सम इसलिए मिलाया गया जिससे कि सीमेंट जमे ना। क्या जमने से रोकने के लिए, जमना समझ लो वो जम जाती है ना, जमने से रोकने के लिए सीमेंट में क्या मिलाते हैं? तो जमने से रोकने के लिए, रोकने के लिए आप सीमेंट में क्या मिलाओगे? आप कहोगे साथियों हमें उसके अंदर जिप्सम मिलानी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि वो जम ना जाए। हाँ, जिससे तुरंत जम ना जाए। बिल्कुल आरती मैम का लाडला सही आंसर बता रहा है, जिससे कि सीमेंट जम ना जाए, इसलिए हम उसमें जिप्सम मिलाने का काम करेंगे। क्या करेंगे? जिप्सम मिलाने का काम करेंगे। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत जबरदस्त मेरे साथियों। अगर हम बात करें साथियों पोर्टलैंड सीमेंट थी एक जो इस व्यक्ति की, अच्छा जैसे देखो आपने देखा है ना, मैं बताता हूं, पहली सीमेंट, पहली सीमेंट का नाम जानते हो? पोर्टलैंड सीमेंट थी। जैसे आज के समय में आप देखते हो ना कई सारी सीमेंट चलती हैं, अंबुजा सीमेंट, जैसे ये सीमेंट वो सीमेंट बहुत सारी होती हैं। तो सबसे पहली जो सीमेंट बनी थी ना उसका नाम था पोर्टलैंड सीमेंट। क्या नाम था? पोर्टलैंड, ठीक है, क्योंकि सीमेंट भुड़भुड़ा ना हो जाए। चलो आओ, चलो राइट आंसर क्या होगा इसका साथियों? राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, जो सारे बच्चों ने दिया है। अगला क्वेश्चन मैं आपकी स्क्रीन पर लेकर आ रहा हूं जो शानदार और जबरदस्त रहने वाला होगा। क्वेश्चन साथियों आपके सामने आ चुका है, जरा बताइएगा क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? पोल भी आपके सामने लगाऊंगा और पोल में थोड़ा सा आपको आंसर देना होगा क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा लेंथी है, इसलिए आप पहले इसको पढ़ लीजिएगा। हाँ, प्रश्न सिर्फ इतना है कि नर्मदा जल विवाद जो ट्रिब्यूनल का गठन के बंटवारे के बंटवारे के बीच समाधान के लिए किया गया था। यानी कि मैं थोड़ा साइड में हट जाता हूं जिससे कि आप पढ़ पाए। राइट आंसर क्या होगा मेरे लालो इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से फटाफट से आंसर बता दो। अच्छा मैं अगर बात करूं, आपने यहां पर देखा नर्मदा, नर्मदा जल। अच्छा एक आंदोलन चलाया गया था नर्मदा बचाओ, क्या नाम था? नर्मदा, नर्मदा बचाओ। जरा बताना ये कब चलाया गया था नर्मदा बचाओ आंदोलन? जो नर्मदा बचाओ आंदोलन चलाया गया था, इस आंदोलन में दो मुख्य हीरो थे, दो मुख्य हीरो थे। एक का नाम था मेघा पाटेकर, क्या नाम था? एक का नाम था मेघा पाटेकर और एक का नाम क्या था? मेघा पाटेकर। और एक व्यक्ति थे जिनका नाम था बाबा आमटे, क्या नाम था? बाबा आमटे। इन दोनों ने मिलकर, इन दोनों ने मिलकर साथियों हम कह सकते हैं यहां पर क्या चलाया था, एक आंदोलन चलाया था नर्मदा बचाओ आंदोलन, नर्मदा बचाओ। बच्चे इसका आंसर दे रहे हैं। अगर हम बात करें, क्या करें कि गुजरात और राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र, अगर बात करें गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान और मध्य प्रदेश, गुजरात और दमनदीप और दीप, हाँ ये क्या कह रहा है, नर्मदा जल विवाद ट्रिब्यूनल का गठन पानी के बंटवारे के बीच समाधान के लिए किया गया था। कुल मिलाकर यह है कि अगर आप इसको यह भी बता पाए ना कि नर्मदा नदी किस किस राज्य में बहती है, ये कहां से निकलती है? अमरकंटक से। यानी नर्मदा नदी किस राज्य में बहती है तो आप इस प्रश्न तक पहुंच जाओगे। साथ ही एक विवाद और भी है, एक विवाद और भी है जिसको आप कावेरी विवाद के नाम से जानते होंगे। किसके नाम से? कावेरी विवाद। तो प्रश्न क्या है कि कावेरी विवाद किस किस के बीच में है, ऐसा प्रश्न आपसे बनेगा। कैसा? कावेरी विवाद किस किस के बीच में है, तो आप कहेंगे यहां पर कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु के बीच में। किसके? कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के बीच में। किस किस के बीच में? कर्नाटक, कर्नाटक, केरल, केरल और तमिलनाडु, और तमिलनाडु। क्या और भी राज्य कोई आ सकता है? हाँ आ सकता है, पांडिचेरी। क्या? पांडिचेरी, पांडिचेरी के बीच में साथियों का जो आपका कौन सा कावेरी नदी विवाद है, ये भी कई बार पूछा जाता है। और ध्यान से सुनो कि अगर साथियों, अगर साथियों किसी भी दो राज्यों के बीच में, अगर किन्हीं दो राज्यों के बीच में कोई नदी को लेकर विवाद है, कोई नदी को लेकर विवाद है, तो इस मामले को सुलझाने का काम कौन करेगा? इन इन मामले को सुलझाने का काम कौन करेगा? आप कहेंगे ऐसे राज्यों को जो सुलझाएगा साथियों वो कौन? आपका सुप्रीम कोर्ट, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय सुलझाने का काम करेगा। कौन सा सर्वोच्च न्यायालय सुलझाने का काम करेगा? राइट आंसर इस प्रश्न का जो रहने वाला है वो रहेगा साथियों सी, क्योंकि महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश के अंदर आपकी ये जो नदी है नर्मदा बहती हुई दिखाई देती है। राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर इस प्रश्न का सी रहेगा। और मैं बात करूं तो सी प्रश्न के बारे में कितने बच्चों ने अट्ठासी परसेंट ने आंसर दिया था। आदित्य सिंह राजपूत ने, रामकुमार मार, मारकम ने, आकाश गुप्ता, मम्मी का हेलीकॉप्टर, क्यूट परी, राखी कुशवाहा, संजू रामभक्त, मोहम्मद सिराज, रीना, छवि सिंह, विक्रम, राजू बाजीगर, विनोद कुमार, ये सारे बच्चे हैं जिन्होंने इस प्रश्न का सही आंसर दिया था। बिल्कुल राइट और सही और जबरदस्त आंसर दिया था, बिल्कुल सही आंसर दिया था। आगे चले, आगे चले भाई, बहुत बढ़िया। चलो अगला क्वेश्चन मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं जिसका आंसर आपको सही तरीके से देना होगा, सही तरीके से देना होगा। आप सभी लोग जानते होंगे हमारे भारत के अंदर एक ऐसी कुप्रथा थी जिसके अंतर्गत जब किसी महिला का पति एक्सपायर हो जाता था तो उस महिला को भी उस पति के साथ जलकर मरना होता था। इसी को सती होना कहते थे। उसकी चिता के साथ जलकर आ, मरना होता था, इसी को सती प्रथा कहते थे। ये हमारे समाज की एक कुप्रथा थी। साथियों आप जानते होंगे, आज जानते होंगे 1828-29 में, 1828-29 में इस प्रथा को बंद किया गया। मुख्यतः हम बात करें तो 29 इसमें देखने के लिए मिलेगा, लेकिन 28 में कुछ बंगाल और बिहार के क्षेत्र में बंद कर दी गई थी। हम जानते हैं कि एक व्यक्ति हुआ करते थे जिनका नाम था राजा राममोहन राय। क्या नाम था? राजा राम मोहन राय। राजा राममोहन राय के द्वारा, राजा राममोहन राय के सहयोग से इस प्रथा को भारत के अंदर बंद किया गया। ये प्रश्न पूछ रहा है कि सती प्रथा सबसे पहले संदर्भित निम्नलिखित में से किसमें बना, यानी सती प्रथा के साक्ष्य सबसे पहले हमें कहां देखने के लिए मिलते हैं, यह प्रश्न ऐसा पूछना चाह रहा है। अगर हम बात करें, अगर हम बात करें इनके साथ कौन था, इनके साथ था साथियों विलियम बेंटिक। क्या नाम था? विलियम बेंटिक नाम का व्यक्ति था जो इनका साथ देता है। मुख्य से मैंने आपको इतिहास में बात बता रखी होगी कि किस तरह से साथ देता है। कहीं ना कहीं अंग्रेजों का अपना फायदा था, इसलिए भारत में सती प्रथा बंद कराई गई थी। हम बात करें तो इलाहाबाद का स्तंभ शिलालेख जो है इसी को प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख कहते हैं, यानी कि इस वाले अभिलेख को क्या कहते हैं? प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख कहते हैं। और ये किसके द्वारा? हरिसेन के द्वारा लिखा गया था। किसके द्वारा? ये आपका हरिसेन के द्वारा लिखा गया था, ध्यान रखिएगा। आप जरा बता सकते हैं हरिसेन किसका दरबारी कवि था? किसका? हरिसेन किसका दरबारी कवि था? प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख किसको कहते हैं? इलाहाबाद के अभिलेख को, क्योंकि इलाहाबाद का नाम प्रयाग कह सकते हैं आप। तो प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख हरिसेन के द्वारा लिखा गया। अगर साथियों बात करें बात करें यहां पर भानुगुप्त का ईरान शिलालेख, यानी कि साथियों जो सबसे पहले सती के साक्ष्य हमें मिलते हैं ना, वो भानुगुप्त के अभिलेख से मिलते हैं। किससे? भानुगुप्त के अभिलेख से मिलते हैं। और दोस्तों इतिहास की पहली पत्नी, इतिहास की पहली पत्नी जो हम बात करें, जो पहली सती हुई, यानी कि इतिहास की पहली पत्नी जो सती हुई उसका क्या नाम था? तो नाम तो अक्सर नहीं मिलता। एक साथियों अगर हम अगर पहली सती की बात करें, पहली सती कौन हुई, अगर आप ऐसा क्वेश्चन पूछेंगे तो आप कहेंगे साथियों एक व्यक्ति हुआ करते थे जिनका नाम था गोपराज। क्या नाम था? गोपराज। ये गोपराज जो थे, गोपराज जी की पत्नी जो थी वो इतिहास में पहली सती पाई जाती है। यानी पहली सती जो हुई इतिहास में एक व्यक्ति थे गोपराज, इनकी पत्नी माना जाता है कि पहली सती है, पहली सती है साथियों जो नाम था गोपराज। और गोपराज जो थे ये साथियों बात करें गुप्त काल के समय की बात है। किसके? गुप्ता, गुप्त काल के समय की बात है, जो गोपराज के, ये गुप्त काल के समय की बात है। और भानु प्रताप के साथ ही युद्ध लड़ने गए थे। किसके साथ? भानु प्रताप के साथ युद्ध लड़ने के लिए गए थे। वहां पर इनकी मौत हो जाती है और इनकी पत्नी जो थी गोपराज की, वो पहली सती मानी जाती है इतिहास में। यानी इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? इस प्रश्न का राइट आंसर बी हो जाएगा। और ध्यान रखिएगा प्राग प्रशस्ति किसके द्वारा लिखा गया है? ये साथियों हरिसेन के द्वारा लिखा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। आपने इसका पोल में आंसर नहीं दिया था, एक बार पहले भाई फटाफट से पोल में आंसर, तो ऐसे काम नहीं चलेगा। पोल आ गया होगा इसका आंसर, अब तो 100% लगा दोगे। हाँ भाई, लास्ट रानी रूप के बारे में बेटा वो राजस्थान के बारे में मिल जाता है यहाँ पर सगुन जाट। हाँ, राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर इसका साथियों हो जाएगा यहां पर बी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। आप जानते होंगे दोस्तों कि मुख्य रूप से भारत में जो विलियम बेंटिक ने सती प्रथा को बंद कराया था, उसके पीछे अंग्रेजों का फायदा था। क्या अंग्रेजों का फायदा था? क्योंकि अंग्रेज भारत के कल्चर को बदलना चाहते थे, संस्कृति को बदलना चाहते थे, इसलिए उन्होंने राजा राममोहन राय के कंधे पर बंदूक धरकर चलाना चाहिए थी। आप समझिएगा, राजा राममोहन राय का समाज से बहिष्कार कर दिया गया। इस घटना के बाद उनकी खुद मां ने भी ये कहा था राजा राममोहन राय की ने कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैंने ऐसा बेटा पैदा किया हो जिसने भारत की संस्कृति में बदलाव करने की कोशिश करी हो। इनका समाज से बहिष्कार कर दिया गया था राजा राममोहन राय के द्वारा, राजा राममोहन राय का। लेकिन ये कुप्रथा थी भारत के समाज के अंदर जो कि कहीं ना कहीं बंद की गई। अच्छा, मैं आपसे एक प्रश्न पूछ रहा हूं कि सबसे पहले सती प्रथा को रोकने का प्रयास किस पुर्तगाली ने किया? प्रश्न ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहले सती प्रथा को रोकने का प्रयास किस पुर्तगाली ने किया? तो आप कहेंगे सर सबसे पहले सती प्रथा को रोकने का जो प्रयास किया था एक व्यक्ति था जिसका नाम था अल्बुकर्क। क्या नाम था? अल्बुकर्क। अल्बुकर्क नाम के व्यक्ति ने सबसे पहले यूरोपीय व्यक्ति था जिसने सती प्रथा को रोकने का काम किया। और आप जानते होंगे ये अल्बुकर्क नाम का व्यक्ति जो साथियों हम कह सकते हैं 1509 से लेकर 1515 तक, 1509 से लेकर 1515 तक भारत में पुर्तगाली गवर्नर बनकर आया था, पुर्तगाली गवर्नर बनकर आया था, जिस व्यक्ति को पुर्तगाली शक्ति का ही वास्तविक संस्थापक कहा गया था। क्या कहा था? वास्तविक संस्थापक कहा गया था। किसका? पुर्तगाली शक्ति का। ये बात मैंने आपको बता रखी होगी, उम्मीद करता हूं कि इतना तो आपको याद होना चाहिए, इतना तो आपको याद होना चाहिए। बात क्लियर है? बात क्लियर है साथियों? ये बातें आप सब समझ पाओगे। ये प्रश्न में अगर आएंगी तो क्या आप इनका आंसर दे पाओगे? हाँ भाई, क्या इनका आंसर आप दे पाओगे? चलो अगर दे पाओगे तो आपने आंसर दे दिया होगा इस प्रश्न का भी। मैं देखता हूं अब किस किस ने आंसर दिया था। हाँ, अब तो भाई सत्तानवे परसेंट, दो परसेंट बच्चा अभी भी ऐसा है, लगभग तीन परसेंट जो कह रहा है कि सर इसका आंसर अभी भी ए होना चाहिए। तो धन्य है, कोटि कोटि प्रणाम है उन बड़े लालों को जो कह रहे हैं कि अभी भी इसका आंसर सर क्या होना चाहिए, इलाहाबाद का प्रयाग प्रशस्ति होना चाहिए। पूजा कुमारी, श्री राम का भक्त, आदित्य सिंह राजपूत, छवि, संजू टू पॉइंट जीरो, बात करें अनुष्का सोनी, बात करें इन मोदी जी यहां पर Rakhi Kushwaha, Chhaya singer, Khemu Sikar, never give up, Yogendra Rakhi, Vikram Saroj, Anushka, Saddam Hussain, Seema Rao, बात करें सगुन जाट, टिंकू तंवर, आपका दीवाना, विकास मौर्य, मम्मी का हेलीकॉप्टर, धर्मेंद्र रीना, सारे के सारे बच्चे दे रहे हैं सही आंसर। और हम उम्मीद करते हैं अगले प्रश्न पर चलने की। बताओ क्या चला जाए। हाँ, अगला क्वेश्चन आ रहा है साथियों, बहुत शानदार क्वेश्चन होगा। पहला है कि बहावी आंदोलन कब हुआ, पहले तो आप मुझे ये बता दो। प्रश्न पूछ रहा है, पोल भी आपके सामने लगा देता हूं जिससे कि आप पोल पर आंसर दे पाओ। पोल आपके सामने होगा तो आप पोल पर तो आंसर दे ही पाओगे, है यूं ही नहीं। क्या है, वहाबी आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? पहला है अंग्रेजों के साथ यहां पर सौंदर्यपूर्ण सौंदर्यपूर्ण संबंध बनाना, वहाबी आंदोलन। देखो नाम से पता चल रहा है थोड़ा सा इसका कनेक्ट कहां पर हो सकता है, टच कहां कर रहा होगा, इस्लाम धर्म को कनेक्ट कर रहा होगा वहाबी, है ना। अगर बात करें इस्लाम को शुद्ध करो, महिलाओं के लिए स्थिति में, महिलाओं की स्थिति में सुधार, या फिर तर्क संगत शिक्षा। देखो ये नाम है ना, थोड़ा सा महसूस ना हो रहा जैसे इस्लाम से संबंधित रहने वाला हो। तो ये तो शुरू किया गया ना साथियों, किस लिए मुख्य रूप से किया गया है? तो आप कहेंगे साथियों शुरू करने का उद्देश्य जो था वो हमारा क्या था, हम कह देंगे साथियों यहाँ पर इस्लाम का सुधार कह देंगे। इस्लाम का सुधार नहीं, इस्लाम की शुद्धिकरण है क्या, इसके बारे में आपको बताना चाहूंगा। ये साथियों कब शुरू हुआ, तो 1820 में हुआ था। क्या कब शुरू हुआ था, पहली बात तो याद रखिएगा 1820 में। कब? 1820 में साथियों शुरू होता है। और साथियों और साथियों अगर हम बात करें कहां शुरू हुआ, तो आपका जो आ, पटना वाला क्षेत्र है ना, पटना, कोष्ठक में लिख लीजिएगा बिहार, पटना बिहार, बिहार वाला क्षेत्र में ये शुरू हुआ था। एक व्यक्ति थे जिनका नाम था यहाँ पर आ, सर, यहाँ पर सैयद अहमद, सैयद अहमद बरेलवी, सैयद अहमद के द्वारा शुरू किया गया था। किसके द्वारा? सैयद अहमद के द्वारा इसको शुरू किया गया था।
और क्या था, मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताता हूँ कि जैसे अंग्रेजों ने उस समय क्या कर दिया था, देखो 1820 चल रहा है ना, अंग्रेजों ने इस समय बहुत समय सुधार किए थे भारत के अंदर। तो ये क्या था कि जो इस्लाम के अंदर कमियां थी ना, तो जो आपके सैयद अहमद बरेलवी थे ये कह रहे थे कि भाई हम अपने इस्लाम के अंदर जो कुरीतियां हैं ना उनको खत्म करने की कोशिश करते हैं। तो ये मुद्दा था वहाबी आंदोलन। कब हुआ था? 1820 में हुआ था। कहाँ हुआ था? आप कहेंगे आपका पटना बिहार के क्षेत्र में हुआ था। राइट आंसर भी हो जाएगा। देखते हैं कौन कौन बच्चा आंसर दे रहा है। श्री राम का भक्त, मम्मी का हेलीकॉप्टर, अनुष्का भदौरिया और मनीष कुमार और छाया सिंगर और छवि सिंह, यही मात्र बच्चे हैं जिन्होंने इस प्रश्न का सही आंसर दिया है। अच्छा बताओ, आप एक बार अपना स्टेट का नाम लिखो भाई, मैं ये जानना चाहता हूं कि आप कहां कहां से इस क्लास को देख रहे हो। सारे बच्चे अपने अपने स्टेट का नाम लिखेंगे, शहर का नहीं स्टेट का नाम लिखेंगे, किस स्टेट से आप इस क्लास को देख रहे हो। मैं भी तो देखूं आप कहां तक मुझे सुन पा रहे हो। हाँ हाँ चलो, मैं एमपी से हूँ, ओके एमपी से हो गया, एक राजस्थान से होगा, दिल्ली से होगा, दिल्ली से हो गया, ओके, उत्तराखंड, यूपी, गुजरात से भी मेरा बच्चा देख रहा है एक यहाँ पर चौहान विजय, आगरा से, यूपी से, राजस्थान से, उत्तराखंड से, बेगूसराय से, ओके ओके, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बेगूसराय, बिहार से, जम्मू कश्मीर से भी देख रही है पूजा इसको, बहुत बढ़िया। बिहार, झांसी से, यूपी, यूपी के बनारस से, इलाहाबाद में सर हैं, ओके, हनुमानगढ़ राजस्थान से, I am from West Bengal, okay welcome है मेरा भाई। Shahjahanpur Rajasthan, Jhansi, UP, Chhattisgarh, okay, Allahabad Rajasthan, Shahjahanpur, I am from West Bengal, Pratapgarh UP बहत्तर, अच्छा कुंडा से चलेगा, बिहार बाबू, UP UP UP, okay okay okay, Pondicherry से देख रहा है कोई बच्चा। अब यहाँ से लाहौर से भी आएगा थोड़ी देर में, एक कराची से भी आएगा, तो ऐसे भी आएंगे थोड़ी देर में, ठीक है, मैं समझ गया आप कहाँ कहाँ से हो। Good morning sir, Alwar Rajasthan से, ओके, कृष्णा कृष्ण मीना जी हैं जो अलवर से देख रहे हैं। जितने भी राज्यों के आप नाम लिख रहे हो ना, कोई राज्य ऐसा नहीं है जहाँ पर मैं घूमने के लिए ना गया हूँ। कोई भी एक भी स्टेट, कोई भी ऐसा शहर नहीं है आपका, चाहे अलवर से, चाहे बच्चे ने गुजरात से लिखा, चाहे झांसी से लिखा, हर स्टेट के बारे में मैं एक तरह से दिल से जुड़ा हुआ हूँ, क्योंकि वहाँ जाकर वहाँ देखना चीज़ों को, जैसे झांसी लिखा, वहाँ पर किले वगैरह जो हैं वो बहुत सुंदर है, है ना। तो ये सभी जगह जो है बहुत सुंदर है। हमारा पूरा भारत, जैसे हनुमानगढ़ लिखा तो हनुमानगढ़ बहुत सुंदर जगह है, एक तरह से राजस्थान के अंदर बहुत अच्छी जगह है। तो चलिएगा, बहरहाल आइएगा, प्रश्न पर आते हैं, अपने प्रश्नों पर बात कर लेते हैं। हाँ, प्रश्नों पर बात कर लेते हैं साथियों। प्रश्न क्या कह रहा है आपसे? प्रश्न एक बहुत इजी सा लेकर आएंगे जो आपको बहुत आसान से सॉल्व करने में मजा आएगा। प्रश्न का आंसर आपको पोल पर देना होगा, प्रश्न का आंसर आपको पोल पर देना होगा। चलो भाई, हाँ हाँ, आपका दीवाना कह रहा है बनारस आए सर, बिल्कुल आएंगे, बनारस आएंगे भाई पक्का, बहुत अच्छी जगह है बनारस। भी आंसर देना शुरू करें। सर गुजरात में आइए, बेटा गुजरात में एक साल गुजार कर आया हूँ <laughs> गुजरात में ही एक साल गुजार कर आया हूँ। चलो हाँ, कह रहा है कि यहाँ पर कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है, कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है। देखो अगर मैं आपसे बात करूँ ना, ये आपका मुख्य से क्या होगा, मुख्यतः आपका मान लीजिएगा, हाँ बनाने की कोशिश करते हैं, ये आपका मुख्यतः क्या होगा साथियों, ये मान लीजिएगा आपका प्यारा सा भारत होगा, ठीक है। अगर भारत के संदर्भ में बात करते हैं, भारत के संदर्भ में बात करते हैं तो जो भारत है ना, जो भारत है, इस भारत में क्या है मुख्यतः, हाँ, हाँ। देखो जो भी नदियां, जो भी नदियां साथियों अगर हम बात करें, ये आपका क्या हो जाएगा, वे ऑफ बंगाल हो जाएगा। जानते होंगे क्या हो जाएगा, बंगाल की खाड़ी हो जाएगी, बंगाल की खाड़ी। यहां पर क्या तीव्र ढाल होगा, पानी का तीव्र ढाल होगा। ये क्या हो जाएगा, ये आपका अरब सागर हो जाएगा, अरब सी हो जाएगा, अरब सागर हो जाएगा, ये तो आप जानते होंगे। और इसके नीचे वाला क्षेत्र जो है भारत का, ये आपका हिंद महासागर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, हिंद महासागर हो जाएगा, कोई समस्या नहीं। अब देखो बहुत सारी नदियां भारत के अंदर अगर हम बात करें तो हिमालय क्षेत्र से भी निकलती हैं और ऐसे भारत में बहती हैं, ठीक है। जैसे अभी मैंने आपको दिखाया ब्रह्मपुत्र वगैरह है, ठीक है, ऐसे करके ऐसे यहाँ पर आ जाती हैं। बहुत सारी नदियां ऐसे भी बहती हैं यहाँ से, और कुछ नदी ऐसी हैं जो ऐसे भी यहाँ से इस तरह से बहती हैं, ठीक है। यानी कि फाइनल रिजल्ट क्या होगा कि नदियों को गिरना तो समुद्र में ही होगा, नदियों को गिरना तो समुद्र में भी होगा। तो जो नदी साथियों आपके बे ऑफ बंगाल में गिरेगी वो नदी क्या बनाएगी, वो आपका डेल्टा बनाएगी। क्या बनाएगी, वो आपकी डेल्टा बनाएगी। लेकिन जो नदी आपका अरब सागर में गिरेगी वो डेल्टा नहीं बनाएगी, तो क्या बनाएगी, एस्चुरी बनाएगी। क्या बनाएगी, एस्चुरी बनाएगी। तो जो नदी अरब सागर में गिरेगी वो नदी साथियों आपका डेल्टा नहीं बनाएगी, एस्चुरी बनाएगी। और जो वे ऑफ बंगाल में या बंगाल की खाड़ी में गिरेगी वो नदी आपकी डेल्टा बना रही होगी। बात सीधी है। अब ये देख लो कौन सी नदी कहाँ गिरती है। अच्छा बताओ ये गंगा कहाँ गिरती है, आप जानते हैं गंगा ब्रह्मपुत्र सुंदरबन का डेल्टा बनाती है जो पश्चिम बंगाल के अंदर बनता है। तो दोनों ही ऑप्शनों को हम आसानी से काट सकते हैं। क्या गोदावरी भी नहीं बनाएगी, यानी कि ताप्ती ही क्या करेगी, तो गोदावरी कहाँ गिरती है, गोदावरी भी साथ ही बंगाल में गिरती है, इसलिए ताप्ती नदी क्या बनाएगी, एस्चुरी बनाएगी, डेल्टा नहीं बनाएगी। और कौन सी नदी है जो साथियों यहाँ पर डेल्टा नहीं बनाती, तो आप लिख लीजिएगा, एक तो आपकी साबरमती भी डेल्टा नहीं बनाती। साबरमती के किनारे बसा हुआ शहर कौन सा है, अहमदाबाद, गुजरात के अंदर बहती है, जहां से गांधी जी ने अपने आंदोलनों को शुरू किया था। तो साबरमती कहां पर, साबरमती नहीं बनाएगी आपके साथियों, नर्मदा नहीं बनाएगी, नर्मदा भी नहीं बनाएगी, और साथियों आपकी माही भी डेल्टा नहीं बनाएगी। कौन सी, माही भी आपकी डेल्टा नहीं बनाएगी। तो आपने डी बच्चों ने कितनों ने आंसर दिया है, जरा एक बार ऑप्शन पर जाएंगे, यानी कि राइट आंसर पर पहुंचेंगे। 59% ने इसका आंसर सी डी दिया है, यानी कि ताप्ती इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। क्या होगा, ताप्ती इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। और ये तीन नदी और याद रख लीजिएगा, जिससे साथियों आपको कोई समस्या जीवन में ना आए, ठीक है। चलिए, ऐसा कोई होता है क्या खेम भाई, ओके यस सर, राजस्थान तेरह, ओके। चलो आगे चलें, क्या अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ना होगा हमको, नहीं तो बात में मजा नहीं आएगा। चलो प्रश्न बता दो, ऑप्शन लगा रहा हूं, पोल लगा रहा हूं, आपको आंसर देना होगा। अच्छा मैंने नाम नहीं लिया इस बार, चलो अगली बार लेंगे। प्रश्न क्या है, प्रश्न पढ़ो, पढ़ो लिखो और आगे बढ़ो।
प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? कैसे? जैसे हाइग्रोमीटर जो होता है वो वायुमंडल में जल और वाष्प सामग्री को मापने काम आता है, इलेक्ट्रोमीटर तरल पदार्थ की विशेष गुरुत्व को नापने काम आता है, या एनिमोमीटर हवा के नापने का काम करता है। या फिर बात करें जो सिस्मोग्राफ है भूकंप के बारे में बताता है। राइट आंसर मेरे साथियों क्या है? निम्नलिखित में से एक गलत बताना है, तो कोई समस्या है ही नहीं इसमें तो। हाँ भाई कोई समस्या है ही नहीं। हाँ भाई अगर हम बात करें जो तरल पदार्थों तरल पदार्थों के विशिष्ट गुरुत्व को नापने का काम करता है हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर हो जाएगा क्या? हाइग्रोमीटर हो जाएगा। राइट आंसर तक आप पहुंच ही जाएंगे। अगर हम बात करना चाहते हो लैक्टोमीटर के बारे में, तो लैक्टोमीटर का संबंध किससे होता है? दूध से होता है। किससे होता है? दूध से होता है। तो राइट आंसर क्या लगाएंगे? राइट आंसर तक मेरे लाल पहुंचने की कोशिश आप कर रहे होंगे, यानी कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, क्योंकि इसने क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा साथी युग्म गलत है, गलत पूछा है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, जो लैक्टोमीटर है उसका संबंध तो दूध से है, लेकिन ये कह रहा है तरल पदार्थों के विशिष्ट गुरुत्व से मतलब है, जो हाइग्रोमीटर काम करता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे साथियों, इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी राइट आंसर हो जाएगा। अगर बात करें अयोध्या के लक्ष्मण आ गए हैं, आपकी बार रामता लक्ष्मण भी आ गए अयोध्या का, अनुष्का सोनी आ गए हैं, सोनू स्टेटस क्रिएटर आ गए हैं, राखी कुशवाहा आ गई हैं, मनीष कुमार आ चुके हैं, शायदा सिंगर छवि आपकी प्यारी शिबू, टिंकू तंवर, मोहम्मद सिराज, वहां पर बात करें गुरुकुल तारानगर, गुरुकुल तारानगर, ये गुरुकुल तारानगर जहां तक मैं समझ पा रहा हूँ वही बच्चा होगा, मतलब उसी का पढ़ने वाला होगा, तारानगर है। चलो हाँ बात करें कमली बाई, राखी कुमारी, ये सही बच्चे, सभी बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं, बहुत सुंदर आंसर दे रहे हैं। चलो चलें आगे। आपका दीवाना विकास कर रहा है, Anushka Soni okay, the singer Vijay हंस रहा है, क्यों हंस रहा है? बच्चे हंस रहे हैं, मेरा यार हंस रहा है, बारिश की जाए। अगला प्रश्न लगाएं भाई, अगला प्रश्न लगाएं, क्या लगा दें क्या? देखो कोई भी वस्तु अगर गर्म है तो वो क्या उत्सर्जित करेगी? क्या कह रहा है, प्रत्येक गर्म वस्तु का वस्तु जो है वो किस चीज का उत्सर्जन करती है। ये आप, आप कहेंगे सर हीट, हीट तो है ही नहीं इसमें, तो एक्सरे किरण, दृश्य प्रकाश या अवरक्त किरण या पराबैंगनी किरण, जो चीज गर्म होगी कोई वस्तु वो क्या करेगी? रसगुल्ला तुमने मुझे रसगुल्ले नहीं खिलाए, मैं नहीं बताऊंगी। अरे बच्चे मजे ले रहे हैं, आपस में बातों में लगे हुए हैं, कोई रसगुल्ला खिला रहा है, कोई रसगुल्ला खा रहा है, ना खाने वाले का पता है ना खिलाने वाले का पता है। वर्चुअल चैट हो रही है, कैसे हो रही है? वर्चुअल, यहाँ पर रसगुल्ले खिलाए जा रहे हैं, वो उसे खिला रहा है, वो खा रही है, देख रहा है ना तू, हंस रहा हूं मैं। पोल स्टार्ट करें, पोल स्टार्ट नहीं किया क्या? Okay okay, sorry sorry Shaktimaan, poll start कर दिया मेरे भाई लोग। चलें सर आधे चांद पर जा रहे हैं। अच्छा आधे चांद पर जा रहे हैं, ओए होए, चांद पर बेटा जाओ तो सही, लेकिन लौट कर वापस आने की उम्मीद कम करना, फिर जीवन में बड़े दुख पैदा होते हैं, बड़ा दुख होता है जीवन में। कैसे? ऐसे जो भी गर्म चीज होगी ना साथियों, जो भी गर्म चीज होगी वो आपकी क्या करेगी, अवरक्त, यहां पर बात करें इंफ्रारेड रेज जो होती हैं उनको यहां पर कह सकते हैं उत्सर्जित करने का काम करती है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट इस प्रश्न का आंसर जो हो जाएगा वो साथियों आपने दिया है सी, यानी कि हम बात करें तो प्रत्येक गर्म वस्तु क्या करेगी, सी, यानी कि जो अवरक्त किरणें हैं साठ परसेंट बच्चे इसका सही आंसर देते हैं। आप सही सटीक जगह पर पहुंचो। यहाँ पर बच्चा है सगुन जाट जो सही आंसर दे रहा है, अयोध्या लक्ष्मण सही आंसर दे रहे हैं, आदित्य सिंह राजपूत है, ब्लैक पैंथर है, राखी कुशवाहा है, आपका दीवाना है, संजू है, नेहा कुमारी है, अनिष्का भदौरिया है, मोहम्मद सिराज है, सारे बच्चे सही आंसर दे रहे हैं। चलो अगले क्वेश्चन पर मैं लेकर आ रहा हूं आपको, अगले क्वेश्चन पर मैं लेकर आ रहा हूं आपको। देखो ये इकोनॉमिक्स का बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है जिसमें आप दो चीज पढ़ते होगे, सी आर आर क्या पढ़ते होगे, सी आर आर, और एक पढ़ते होगे एस एल आर। कैसे याद रखेंगे, पहले प्रश्न देखते हैं फिर बात करते हैं। कह रहा है कि यदि भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई, क्या आरबीआई नगद आरक्षित अनुपात, क्या कहेंगे, नगद आरक्षित अनुपात, जिसे आप कैश रिजर्व रेशो कहेंगे, क्या कहेंगे, कैश रिजर्व रेशो कहेंगे, के अनुपात को कम कर देता है तो क्या होगा, तो क्या होगा। अब समझो सीआरआर होता क्या है। देखो ये आपका कोई भी है आरबीआई, मतलब कोई भी क्या एक ही आरबीआई होगा, सेंट्रल बैंक कहते हैं इसको, बैंकों का बैंक कहते हैं इसे, भारत सरकार का बैंक कहते हैं आरबीआई। उसके नीचे कोई बैंक है, मान लो छोटा मोटा बड़ा SBI, PNB, bank of Baroda, bank of Allahabad या एनीबॉडी जो भी है एसबीआई। अब जो आपका आरबीआई है ना, जो आपका आरबीआई है वो साथियों इस एसबीआई को पैसा देता है, ऋण देता है, मान लो ऐसा समझो, ठीक है। सारे बैंक किससे लेंगे, आरबीआई से पैसे लेंगे, जनता का जमा होगा। अब मुद्दा क्या है, मुद्दा क्या है कि जो कुछ पैसा इस एसबीआई के अंदर आया उसमें से एक निश्चित अनुपात, निश्चित अनुपात ये एसबीआई किसके पास रखेगा, आरबीआई के पास रखेगा। किसके पास, आरबीआई के पास रखेगा। मान लीजिएगा इस एसबीआई के पास सौ रुपए थे, कितने, एसबीआई के पास सौ रुपए थे, और सौ रुपए में से इसने यहां पर आरबीआई के पास मान लीजिएगा साथियों यहां पर कितने, सत्तानवे रुपए रख दिए, सत्तानवे रुपए रख दिए, सौ रुपए में से एसबीआई ने इसके पास सत्तानवे रुपए रख दिए। आरबीआई ने कहा कि जो आपका सत्तानवे रुपए थे आप सत्तानवे रुपए मत रखो, अब आप मेरे पास छियानवे रुपए रखो। यानी ये छियानवे रुपए जो रखे, पहले सत्तानवे रखे थे, अब जो छियानवे रुपए रखे हैं ना, यही है आपका कैश रिजर्व रेशो। यही पूछा गया है कि अगर नगद आरक्षित अनुपात को कम कर दे, यानी पहले सत्तानवे रुपए रखे थे अब छियानवे रख दे, तो बैंक क्या करेगा। आसान भाषा में बात को समझ पा रहे हो? हाँ, आसान आसान भाषा में समझ पाए हो। पोल लगा देता हूं, पोल नहीं लगाया था शायद।
अगर जो पैसा इस एसबीआई का आरबीआई के पास रखा था, पहले सतानवे रुपए रखे थे, अब उसने कहा भाई सतानवे मत रखो, आप छियानवे रुपए रखो, कम कर दो इस पैसे को, यानी कि सीआरआर को कम कर दिया, तो क्या करेगा? अब बैंक के पास पैसा ज्यादा आ गया। भाई पहले मान लो कि सतानवे रुपए बैंक एसबीआई के आरबीआई के पास रखे थे, अब उसके छियानवे रखे, यानी चार रुपए और ज्यादा आ गए, तो अब क्या करेगा? अब जब बैंक के पास पैसा होता है तो पैसे को देने की कोशिश करता है, भाई ले जाओ, जब पैसा है तो ग्राहक को देगा। तो अब क्या होगा कि अगर साथियों आपका सीआरआर बढ़ा तो क्या करेगा? ऋण निर्माण बढ़ाएगा, क्रेडिट कार्ड की कमी कर देगा, क्रेडिट कार्ड निर्माण पर कोई प्रभाव नहीं होगा या क्रेडिट निर्माण पर कोई प्रभाव नहीं, कोई निश्चित प्रभाव नहीं होगा। जब बैंक के पास पैसा आएगा, जब सतानवे रुपए जमाते हैं, अब छियानवे रुपए जमा, चार रुपए अब उसके पास आ गए, पहले तीन रुपए थे, तो क्या करेगा? लोन को सस्ता करेगा, पैसा देगा। ये वही है, ऋण निर्माण बढ़ाएगा, ज्यादा ऋण देना चाहेगा, क्या करेगा? ज्यादा ऋण देना चाहेगा। तो प्रश्न को ना समझने की कोशिश किया करो, प्रश्न को समझा करो कि प्रश्न के अंदर है क्या। इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन इतने खतरनाक नहीं होते जितने आप समझते हो, ठीक है। अयोध्या के लक्ष्मण है जो सही आंसर देने, आपकी प्यारी छवि है, क्यूट बच्चा है, राम श्री राम का भक्त है, योगेंद्र है, आदि आदि, और अनादिकाल के लोग इसका आंसर दे रहे हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर साथियों ए हो जाएगा। मजा आया? क्वेश्चन लगा पाओगे? चलेगा, राइट आंसर लगा पाओगे? चलो लगा पाओगे भाई, चले आगे, चले आगे, चलो चलते हैं आगे अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है आपका एक सामान्य सा है, किस स्थान को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? दक्षिण भारत का मैनचेस्टर, मैनचेस्टर क्या ही होते हैं, लेकिन यहां पर पूछा है दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? कौन बताएगा मेरा लाल? बेटा बातों में ना लगो, इधर आ जाओ, ध्यान लगा लो फटाफट। ए आंसर देना शुरू कर दिया, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हो ए, बहुत शानदार आंसर दे रहे हो, बहुत सुंदर, बहुत जबरदस्त। ए इस प्रश्न का राइट आंसर बहुत सारे बच्चे दे रहे हैं। चलो तो हम भी इस प्रश्न का आंसर मान लेते हैं। दक्षिण भारत का जो कोयम्बटूर कहा जाता है वो आपका ए, यानी कि यानी कि दक्षिण भारत का मैनचेस्टर जो कहा जाता है वो कोयम्बटूर को कहा जाता है। और बहुत सारे बच्चों ने इसका ए आंसर भी दिया है। तो इस प्रश्न में कुछ खास था नहीं, सिर्फ फैक्ट है जो आपको याद रखना होगा, जो आपको याद रखना होगा। बात करें तो इसका लगभग तैंतीस चौंतीस बच्चों ने ए आंसर दिया है, बिल्कुल सही आंसर दिया, thank you सभी का। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। सामान्य सा क्वेश्चन था, इसके अंदर कुछ खास नहीं था, इसके अंदर कुछ खास नहीं था। चलो एक इतिहास का क्वेश्चन लगाते हैं बढ़िया सा, जो आपको बहुत मजा देगा और सामान्य सा क्वेश्चन होगा कि मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहां पर थी। ये आपका लास्ट क्वेश्चन होगा। मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहां पर थी? मौर्य साम्राज्य की राजधानी आपको पोल में आंसर बता देना होगा साथियों। पोल में आंसर कौन बच्चा देगा? हाँ आ गया है आपके सामने पोल। पाटलिपुत्र कहां पर पड़ता है? आप जानते होंगे साथियों बिहार के ही, वैसे चारों ही बिहार के हैं। तो पाटलिपुत्र पहले मौर्य काल की राजधानी हुआ करती थी। एक सुंदर सा क्वेश्चन था और इसका आंसर सारे बच्चों ने ए भी दे दिया। लगभग अगर बात करें सौ रिजल्ट में जाकर तो कितने बच्चों ने इसका ए आंसर दिया है? अच्छा पोल टाइम भी लेता है तीस सेकंड, तीस सेकंड जब होंगे तभी आंसर देगा।
राइट आंसर किसने दिया? आदित्य ने सही आंसर दिया, अतुल ने, धर्मेंद्र ने, राखी ने, सारे बच्चे सही आंसर दे रहे हैं। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर साथियों इसका ए हो जाएगा। और कौन कौन इसका सही आंसर दे रहे हैं देख लेते हैं एक बार यहाँ पर आकर। देखो चौरानवे परसेंट ने सही आंसर दिया और अगर हम बात करें तो लगभग लगभग आपको थर्टी फाइव बच्चे हैं। नीरू हो गया, मोदी हो गया, विनोद हो गए, ब्लैक पैंथर हो गए, अनु हो गए, और हम बात करें अयोध्या लक्ष्मण, ये बिल्कुल सही बच्चा है जो बहुत अच्छा मेहनत किया है। एक क्वेश्चन मैं होमवर्क के लिए देकर जा रहा हूं और बहुत प्यारा क्वेश्चन होगा। क्लास खत्म करने के बाद इसका आंसर आपको देना होगा। क्या क्लास खत्म करने के बाद देना होगा कि राज्यसभा के सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं। जो राज्यसभा में लोग आकर बैठे हैं ना, सदस्य बैठे हैं, वो कैसे आकर बैठे हैं, कैसे चुने, ये आपका साथियों होमवर्क का क्वेश्चन है। कैसा होमवर्क का क्वेश्चन है आपको बताना होगा ये क्लास खत्म होने के बाद, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस पर मैं कल भी चाहूंगा तो डिस्कस कर लूंगा। एक बार बस मुझे याद दिला देना कि सर आपका एक क्वेश्चन बचा हुआ है। ये आपकी आज की क्लास थी, उम्मीद करता हूं क्लास मजेदार रही होगी। होमवर्क का आंसर आप जरूर बताइएगा, मैं एक बार सभी के कमेंट पढ़ूंगा। कौन कौन बच्चा यहाँ पर, कौन कौन बच्चा यहाँ पर क्या कर रहा है कि सही आंसर दे रहा है। टॉप टेन बेटा कल दिखाऊंगा, ठीक है, टॉप टेन कल दिखाऊंगा सभी। चलो तो आप ध्यान रखिएगा, रेलवे के हमारे अगर आप कोर्स लेना चाहते हैं तो ये हमारे रेलवे के कुछ कोर्स हैं जिनको जाकर आप परचेज कर सकते हैं। और हर सुबह आप नौ बजे आते रहिएगा, हर सुबह नौ बजे आपके लिए क्लास चलती है। कितने बजे साथियों? सुबह नौ बजे आते रहिएगा, एएम बहुत बेहतरीन आपको क्लास मिलती रहेगी। चलिएगा साथियों, आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं। बेस्ट ऑफ लक, नमस्कार, जय हिंद। उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छी क्लास लगी होगी। बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं कल सुबह नौ बजे।